Hello everyone, welcome to Indian kitchen by Rachna Gilotra. Friends, आज हम बनाएंगे veg jalfrezi बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल से। ये स्पाइसी होने के साथ साथ हेल्दी भी है क्योंकि इसमें हम बहुत सारे वेजिटेबल्स डालते हैं और इसको बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है। तो अगर गेस्ट आने वाले हों तो हम मिनटों में इसे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Veg jalfrezi के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ एक गाजर, इसे मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा है। आधी हरी शिमला मिर्च, आधी पीली शिमला मिर्च, चार से पाँच बेबी कॉर्न, इनको भी मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा है। Veg jalfrezi में हम सब्जियों के टुकड़े थोड़े बड़े साइज़ के ही लेते हैं। आधी लाल शिमला मिर्च और एक प्याज जिसको मैंने बड़े-बड़े स्लाइस फॉर्म में काटा है। एक टमाटर के चार मोटे-मोटे टुकड़े कर लिए हैं। टमाटर हमने सॉफ्ट वाला नहीं लेना है, ये थोड़ा टाइट ही होना चाहिए। आधा कटोरी मटर और छः से आठ बीन्स। वेजिटेबल्स को फ्राई करने के लिए हम गैस पर एक पैन रखेंगे। इसमें दो टेबलस्पून बटर डालेंगे। बटर को मेल्ट होने देंगे। इसमें पहले गाजर, बेबी कॉर्न, बीन्स और मटर को पहले डालकर फ्राई करेंगे क्योंकि इनको सॉफ्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इनको दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे प्याज, टमाटर के टुकड़े, येलो शिमला मिर्च, रेड शिमला मिर्च और ग्रीन शिमला मिर्च। अब इनको भी लगभग पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। अब इन फ्राइड वेजिटेबल्स को एक साइड पे रख देते हैं। अब गैस पर एक दूसरा पैन रखेंगे। इसमें दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल के थोड़े गर्म होने पर इसमें वन टीस्पून जीरा डालेंगे। तीन से चार फ्लेक्स शेप में कटा हुआ लहसुन, और थोड़ी सी लंबी कटी हुई अदरक। लहसुन और अदरक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इनको ऑयल में थोड़ा सा फ्राई करेंगे। अब इसमें एक बड़ा कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसको मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। प्याज धीरे धीरे कलर चेंज करेगा और इसे गोल्डन होने तक हमें भूनना है। प्याज अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून हल्दी, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून धनिया पाउडर। इन सब मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसमें हम डालेंगे एक बड़े साइज़ का कटा हुआ टमाटर। अब इस टमाटर को अच्छी तरह से गलाना है और ये मसाला जब अच्छी तरह से भुन जाए तब हम इसमें डालेंगे दो tablespoon tomato sauce. Tomato sauce को भी कुछ सेकंड्स के लिए पकाएंगे और अब हम इसमें ये फ्राइड वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। अब हमें इसे थोड़ी देर के लिए चलाना है ताकि ये वेजिटेबल्स मसाले में अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएं और मिक्स करके एक दो मिनट के लिए इसे पकाना है। और अब हम ऊपर से डालेंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून Garam masala और फ्लेवर के लिए वन टेबलस्पून Kasoori methi. इनको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और ये हमारी Veg Jalfrezi रेडी है। इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है और ये देखने में भी बहुत कलरफुल लगती है। तो आप भी जल्दी से इसे बनाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए। मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। Thank you all for watching this video.